लाल बटन को दवा कर सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दवा ले सबसे पहले नीज देखने के लिए दोस्तो WDN नीज में बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तो अभी अभी बरी ख़बर निकल के आ रही है बीजे पी में दवरी खुसी की लहर, कॉंग्रेस का सबसे वरा नेता बीजे पी में हुआ सामिल तो दोस्तो आगे बरने से पहले आपसे गुजारिस करेंगे कि बीडियो को लाइक जरूर कर ले तो आईए जानते हैं पूरी ख़बर दोस्तो आप तो जानते ही होंगे कि इस समय सभी पाटियों की नजर 2019 में होने वाले लोकसवा चुनाव पर है इसी के मद्दे नजर हर पाटी अपनी अपनी तैयारियों में जुटी हुई है दोस्तो जैसा की फिलहाल सभी को पता है कि कॉंग्रेस ने पियम मोदी के विजाई रत को रुकने के लिए महा गटवंदन का सहारा ले रही है लेकिन आज हम आपको एक ऐसी ख़बर देने जा रहे हैं जिसे सून पूरी कॉंग्रेस के अंदर हर कम्प मच गया दोस्तो इस ख़बर के अनुसार आपको बता दे कि कॉंग्रेस की एक कदावार नेता ने कॉंग्रेस के त्याग पत्र दे कर बीजेपी का दामन थाम लिया है जिस से कॉंग्रेस हैरान रह गई है दोस्तो आपको बता दे कि खबर ये भी मिली है कि कॉंग्रेस का ये वरिष्ट नेता अकेला बीजेपी में नहीं गया बलकि उन्होंने अपने साथ कई समर्थकों को बीजेपी के सद्ध स्था दिलाई है दोस्तो कोई राजनिती के जनकार बता रहे हैं कि बीजेपी को हारने के लिए कॉंग्रेस पहले से ही गठवंदन का सहारा ले रही है ऐसे में पाटी के एक बरे नेता का ऐसे साथ छोरना कॉंग्रेस के लिए एक दुखत समाचार है दोस्तो अब हम आपको कॉंग्रेस के उस नेता के बारे में बताने जा रहे हैं जिनोंने कॉंग्रेस से त्याग पत्र देकर बीजेपी में सामिल हो गए हैं आपकी जनकारी के लिए बता दे कि 2004 से 2009 में गुजरात की महेसाना लोग सवासीट से संसद रहे कॉंग्रेस के बरिश्ट नेता जीववा भाई पतेल ने बीजेपी अध्यक्ष अमीट साह के सामने अपने कई समर्थों के साथ बीजेपी की सदस्ता गरहन करनी है परदेश कॉंग्रेस की कोसा अध्यकर रह चुके जीवा मीना के ने कहा कि देश और परदेश केबल PM मोधी के नेतरित्व में विकास कर सकता है बाकी किसी और के नेतरित्व में संभव नहीं है जीवा मीना पाटलिदार समूदाय में एक बड़े नेता के तौर पर जाने जाते हैं उनकी ऐसे कॉंग्रेस छोरने से कॉंग्रेस के लिए एक भारी छती बताई जा रही है जिवा मीना और कॉंग्रेस के बीच अंसन की खबरे काफी पहले से आ रही थी दोस्तों आपको इस पे क्या राय है हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए साथ ही वीडियो को लाइक कर दे अपने दोस्तों के साथ फेश्बुक वाट्सब ट्वीटर पर सेयर करना न भोले धन्यवाद